नमस्कार सातियों, इन्फिजन नॉट्स के ओनलाइन प्लेटफॉर्म पे आपका स्वागत हैं, जैसा कि आपको पता है, अपने एक डेली राजस्तान करंट अफेर की क्लास लगाते हैं, उसी कड़ी में, आज है 12 अक्टूबर 2024, और आज का जो भी most important करंट अफेर है, उसको राजस्तानी सेशन के अंदर डिटेल एनलाइसिस और स्टेटिक जीके के साथ कवर करने वाले हैं, इस क्लास के अंत में अपन सूजस का सार भी देखेंगे, क्योंकि राजस्तान में जितने भी एक्जाम होते हैं, उनमें 99% जो राजस्तान करंट अफेर के क्यूशन आते है वो सूजस के सार में से पूचे जाते हैं, तो इसके लिए अपन परति दिन जब राजस्तान करंट अफेर की क्लास लेते हैं, तो उसके अंत में सूजस का सार भी उस दिन का देख लेते हैं, तो चलिए, आज क्लास का पहला क्योशन क्या है, राजस्तान के कलाकार वीजे ज अपने किस कला के परदर्शन के लिए बारत जापान सांस्कृतिक आदान प्रदान कारीकरम में हिस्यदारी लेंगे या भाग लेंगे ठीक है तो जापान के अंदर एक तो भारत और जापान में सांस्कृतिक आदान प्रदान कारीकरम अभी चल रहा है अभी नहीं चल रहा है जापान के अंदर वहां पर ये कारिय करम होगा उसके अंदर फड़ चित्रकारी के कलाकार है विजय जोशी आपको पता है फड़ क्या होती है फड़ कपड़े पर कुछ भी महाकावी हो गई या कुछ बगवान की गाताएं हो गई जिसको दार्मी काताएं बोलते हैं उनका च सक्टूबर कोबे और ओसा का जापान में होने वाले भारत जापान सांसकर्तिक आदान परदान कारिय करम के अंदर अपनी कला का परदसन करेंगे और इसकी लाइव टेली कास्ट भी होगा इसका तो इंपोर्टेंट है ध्यान रखना है विजय जोशी का नाम याद रखना कि यह फड़ चितरकारी से समझ दीते 21 अक्टूबर को जापान और बारत में सांसकर्तिक आदान परदान कारिय करम होगा कोबे और ओसा का जापान के अंदर वहां पर ये अपनी कला का परदसन करेंगे इसके लावा फड़ क्या होती है मैंने आपको अच्छे से समझा दिय है अगला क्यूशन है हाल ही में केंदर सरकार की ओर थे राजस्तान के लिए कर हस्तान तरण की राशी के रूप में कितने करोड़ रूपे मंजूर किये आपको पता होना चाहिए पिछले एक दो दिनों से जो केंदर सरकार है वो राज्यों को जो कर में उनकी इंसेदारी हो रूपे करने कर तो शिंदर रूपे तो आपके रूप में इसमें से 10,737 क्रोड रुपे राजस्तान के हिंसे में आये हैं ठीक है इसके अलावा अक्टूबर दोजार चोबीस में जो दे नीमित किस्त थे उसके अत्रीक जो अगली किस्त भी आने है उसको भी ट्रांसपर कर दिया तो दो किस्त हैं के अंदर सरकार ने राज्य सरकार को कर के में सेवा और उनके समर्पन के लिए किसे राजस्तान वर्ल्ड रिकोर्ड अचीवमेंट अवार्ड से समानित किया गया रक्तदान के छेतर के अंदर उतकर्ष कारिये करने के लिए राजस्तान वर्ल्ड रिकोर्ड अचीवमेंट अवार्ड है उससे किसको समानित किया गया ज सेनि साब के अधाव un bei को चीजे बता देता हूं थूज कर लब जो अधनी साब हैं उनको यह वाड़ किस ने दिया है तो राजस्तान इंटरनेयस्वन सेंटर ने दिया है ठीए इस अभाढ़ का नाम कया है तो इंडर इंड़ इंटरनेयस्वन जर्निख उवड़ और वर्ल्ड रिकोर्ट अचीवमेंट अवार्ड के नाम से इसको जाना जाता है ठीक है केप्टन सुरेश कुमार सेनी है वो रक्तदान के छेतर में इन्हों ने बहुत अच्छा काम गिया इन्होंने आज तक 145 बार रक्तदान कर दिया है यह मैंने वहां पर पड़ा था 145 बार इसके लवा अंठानमा बार प्लेटरेट दे दिये इन्होंने प्लेट प्लेटरेट जो होते है वो अंठानमा वार इन्होंने दे दिये ठीक है जो प्लेट्स होती है प्लेट्स क्या होती है आप जानते हो जब आदमे के डेंगु होता है डेंगु के विखा बुखार के अं अमेरिका के अंदर रख्तदान कर चुके हैं दो बार अमेरिका में रख्तदान कर चुके हैं तो इंपोर्टेंट है और उनका नाम है वो 50 प्लेट नेशनल और इंटरनेशनल बुक और रिकोर्ड के अंदर भी सामील है ठीक है तो इनका नाम किसमें सामील है 15 प्लस नेशनल औ समारशेनी राजस्तान के हैं और इन को राजस्तान सभरीक or achievement डीया तक धी यहन ने एक बार प्लाजमा भी दिए दोबार इन्वाय का तो यह सारी चीज़े ध्यान रखनी है next क्यूशन पर चलते हैं आज का अगला क्यूशन क्या है हां यह भी क्यूशन अच्छा क्यूशन है क्यूशन है हाल ही में चार से दस अक्टूबर तक आयो जित अड़ सट्वे राज इस्तरीय होकी प्रतियोगे ता में कौन सी टीम विजय रही थी तो अजमेर अजमेर की टीम चार से दस अक्टूबर तक अड़ सट वी राज इस तरीय होकी प्रतियोगे ता हुई थी और इसके अंदर अजमेर की टीम है वो विजय रही थी ठीक है तो इसको विशेश त्यान रखना है कोटा के अंदर 4 अक्टूबर से 10 अक्टूबर तक 68 वी राजी इस तरिये होकी प्रत्योगेता हुई थी और इसके अंदर जो अजमेर की टीम है वो विजेई रही थी ठीक है और इसके बारे में और कुछ फूसरे तो आए जो 17 वर इसको भी ध्यान रखना दूसरे इस्तान की बात करें दूसरे इस्तान पर सहापुरा की टीम रही थी और तीसरे इस्तान पर सहापुरा तीसरे इस्तान पर सहापुरा तीसरे इस्तान पर शिकर और पहले इस्तान पर अपना अजमेर यह फेक्ट याद रखना आप इससे सट क्वित अदर कोटा के अंदर आव Алवी आश्य है ती और अजमर इसके अंदर विजए रही था शापूरा दूसरे इस्तान पर रही था था शिकर ती शैसित इसतान रहा था पताल इसलों की पताल स्टीमों ने इसमें बाग लिया गया तो राजस्तान सरकार ने अपरादियों के लिए एक Digital Bank बनाया है Fingerprint Bank बनाया है जिसके अंदर जितने भी अपरादी हैं उनका Fingerprint लिया जाएगा और उस Fingerprint में उनकी पूरी profile बनाई जाएगी किनों आज तक क्या क्या अपराद किया है किस जेल में है या जेल से बार अगर बेल पे हैं तो कहां परें क्या है उसका पूरा डीटेल उसके बाद उस अपरादी की केवल एक उस फिंगर पिरिंट से उस अपरादी की पूरी कुंडली को खंगाला जा सकता है इस परकार की यहांने 22,000 से ज्यादा जो पहले से print था उनका fingerprint बनाया है यहने 22,000 जो पुराने के दी थे उनका भी इसके अंदर fingerprint ले लिया गया है ठीक है इसके अंदर इसकी theme रहकी गई थी एक क्लिक पर अपरादी का record एक क्लिक पर अप्रादी का record देखा जा सकता है एक लाग तेतर हजार लोगों का तो fingerprint ले लिया गया अपरादियों का 22,000 जो पुराने अपरादी थे जिनका record fingerprint के रूप में नहीं था केवल काग्जों में था उनको भी fingerprint में change गर दिया है और पहली बार बदमासो और आरोपियों के fingerprint का digital bank है वो किस ने मनाया है तो वो बनाया है अपने प्यारे राजस्तान ने अगले क्यूशन पे चलते हैं राजस्तान के किस जिले में राजस्तान unity mall का निर्मान किया जा रहा है important अभी आपको पता होना चाहिए परदान मंत्री जी ने PM एकता mall योजना चलाई थी क्या PM एकता mall इस योजना के तेत ही राजस्तान के अंदर राजस्तान unity mall बन रहा है ठीक है इसके तेत कहां पर बन रहा है तो ये जेपूर में बन रहा है जेपूर के अंदर बन रहा है राजस्तान unity mall इसके निर्मान से क्या होगा इसके निर्मान से दो तिन चीज़ी एक तो जो खुद के अपने यहां के देशी प्रोडेक्र सेूदेशी प्रोडेक्ट में सब्सक्राइशन'T न को बढ़ा दिया जाएगा इसके सब लाफ जो कारीगर राजस्तान में गर का कबार भी ओनलाइन बेचने क्वाइम्ण ten hour Rap pilot इसने पाइप्व थ्यार किया है ठीक किसने दूख किया सबसे इंपर्ट lateral यह है जय पूर नाजबर नाजबर निगंने हैं क्या है आप को बताएं आज कच्रे को भी ओनलाइन बेचे ठीक है तो उसके लिए उन्होंने रिसाइकल एप जेपूर लॉंच किया है यह जो एप है रिसाइकल जेपूर एप है वह प्ले स्टोर पर अउलेबल है इसके अंदर इस एप में क्या क्या सुईधा यह देर किये कि अगर आपके घर पे कच्रा है आपको उसको निकालना है तो आप उस एप पर अपनी पूरी डिटेल दे दो घर का एडरस दे दो यह यह कच्रा है उसके बाद में घर पे गाड़ी आएगी आपकर वह कच्रा लेकर चली जाएगी तो इसके लिए रिसाइकल जेपूर एप है उसकी शुरुआत कि इसने क यह जेपूर नगर निगम हेरीटेज जो जेपूर नगर निगम उन्होंने की है और इसकी वरतमान में महापूर कोने में दो दिन से क्लासों बता रहा हूं जल्दी से मुझे कमेंट बोक्स में बता दू अगले क्यूशन पर चलते हैं मिस राजस्तान के 26 वे संस्क्रण में मिस राजस्तान 2024 का टाइटल किसने जीता है तो वो जीता है हर्थिका हर्थिका ने मिस राजस्तान के 26 वे संस्क्रण के अंदर मिस राजस्तान 2024 का किताब जीता है टेंट कई बार एक्जमों में पूचा जाता है ठीक है तो यह अजमेर की रेने वाली है कि अजमेर की हर्थिका ने 26 वे संस्क्रण मिश्राजस्तान के में मिश्राजस्तान 2024 का टाइटल जीता है ठीक है अरे वे इसके एलावा इसका जो फायनल हुआ था वह जपूर के ला ऑड़ीन के अंदर हो ठीक के लाओ जानते। प्रापत मांसरोलर के अंतर एंडरेटिपूर के अंदर है। फाइनेल के इंदर 28 गल्स थी 28 लटकयां Prix उनके वीच में मुकाबला वा और उसमें से हर्थिका ने ये मुकाबला जीता था ठीक है इसके लावा सेकिंड इस्तान पर रणर अरप कौन रही थी तो अर्णिका जेन रही थी और वहीं दूए तीसरे इस्तान पर रही थी खुशी बेलावाला तो इन चीजों का ध्यान रखना है हर्थिका कहां की है अज टेंट है राजस्तान के अंदर ये तो युवाओं के लिए अच्छी ख़बर है बोल सकते हैं कल एक और बेटक हुई थी मिटिंग हुई थी उसके अंदर युवाओं को लेकर क्या चीज़ें की गई भरती प्रिक्षाओं की समिक्षा मुख्यमंत्री श्री बजनलाल सरमा ने अधिकारिओं को निढ़ देश्त दिये एक लाग सरकारी नोक्रियां देने के लिए मिसन मोड पर कारिये करें बजनलाल जी ने साब साब बोल दिया है कि एक लाक नोक्रियां देंगे और उसके लिए आप काम है वो तेजी से सुरू कर दो ठीक है ये चीज़ बजनलाल एक लाग के अंदर नो टेंशन डोग सरकार यूँओं के सपनों को हर हाल में फूरा करेगी मुख्य मंत्री जी ये कल कोई मीटिंग हुई थी उसके अंदर बरतियां तेजी लाने के लिए उसके बढ़नेघे के लिए अच्चीघुः के बरतियों की नीमित अंतराल पर समिक्षा के लिए सरुमा ने काया कि ये कंब्रतियों में आने वाली विवहरी को दूर करने के लिए आउशक दिसा निर्देश देने और निमित मनीटृरिंग का युँ बुलाए कि अलग से कमेटी बनाएंगे वह इन बर्तियों को देखेगी अच्छी बात है समय संसादनों और सरम का सदूप्यों करते वे छोटी बर्तियों एक साथ आयूजित करें यह बहुती इंपोर्टेंट है यार मैं काफी दिनों से इसको देख रहा हूं कि उसां भी सकता हम जहां तक मुझे लगता है मुख्यमंत्री जी ने कहा कि अपर यंची प्रकिरया में लगनेवाले समय को कम करने के लिए कम पदोंगी बर्तियों को एक साथ आयूजित कराने पर विचार करें एक जैसें पदों पदों के लिए अलग लग विबागों में अ कर लिया जाए कि इसको कौन सी पोस्ट मिलेगी अच्छी चीज है नियायले में लंबित भरती परक्रेणों का समय पर निश्थारण किया जाए मुख्यमंत्री नियायले के अंदर अच्छे से पेर्वी करेंगे उसको जल्दी से जल्दी निप्टारा करने की कोशिज करेंगे मुख्यमंत्री श्री बजनलाल सर्मा ने जील का बाड़ा इस्तित केला देवी मंदिर का दर्शन किये हैं एक्जाम में क्या पूचा जा सकता है केला देवी का मंदिर कहां पर है तो जील के बाड़ा जील का बाड़ा के अंदर केला देवी का मंदिर है जहां पर लांगूर आर्चना कर पर्देश की सुक्समर्दी खुसा लिगी कामना की तो आपको यह ध्यान रखना है जील का बाड़ा के अंदर केवलादेव का मंदिर है जहां पर लांगूर्या नर्ते होता है ठीक है मुस्ट भीमारियों की रोग थाम के लिए सरकार अलट अभी बहुत साधा बी दिसंबर 9 दिसंबर से लेकर 11 दिसंबर तक जेपूर के अंदर राइजिंग राजस्तान ग्लोबल इंवेस्टमेंट समेट 2024 होगी एक्जाम में पूछा जाएगा इस चीज़ का ध्यान रखना है ठीक है इस इन्वेस्टमेंट मीट है तो इसके माधियम से राजस्तान को निश्चित हों किसानों को प्रियाप तुरूरग ये अलग-लग न्यूज है जिसमें मुझे को इंपोर्टेंट नहीं लगी इसको ध्यान रखना है परदान मंत्री के मारक दर्शन में विक्सित आजस्तान के संकलब को मिल रही है मजबूतिक कर अस्तना अंतरन की रूप मे 10,730 क्रोड रुपे से वी करत ये क्युशन मैं यहीं से बनाया था अभी मैंने ये क्युशन पढ़ाया था कितने रुपे स्तानां तरन होए ठीक है तो यह हुए थे 4,406 क्रोड रुपे सडक तंतर में विक्सित होंगे अलग-लग चीजों में क्या क्या होंगे वह आप को अपने स्वास्ते के द्यान को टेक केर जैहिंद